वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यश क्रेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध रचना रश्मि रथी से ली गई ये मोटिवेशन पंक्तियों के साथ आइए आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं एक नए उत्साह, नए ऊर्जा के साथ, जिसमें कि हम कवर करते हैं current affairs के ये सेशन, जिसमें कि environment and science and technology के कुछ महत्वपूर्ण current affairs शामिल होंगे। फर्स्ट से लेके सेवेंथ ऑफ सितंबर का करंट अफेयर इसमें शामिल होगा। और इस बार हमारा ये करंट अफेयर कुछ नई चीज़ें आपके लिए लेकर आया है। डायनेमिक प्लस स्टैटिक नेचर हम कवर करते हैं, जिससे कि आपको एग्जाम में ज़्यादा स्कोर करने में हेल्प मिलता है। हमारा एरिया ऑफ टारगेट होता है current affairs का environment section, science and the technology section. जो नई चीज़ है जिसे मैंने आपको बताने का प्रयास किया था पिछले सेशन में कि अब ये करंट अफेयर का session now it is powered by the tricks, the MCQs, the important facts and the motivation parts. तो मोटिवेशन से हमने स्टार्ट किया। आज के सेशन में हम कुछ ट्रिक्स भी समझेंगे ताकि एग्जाम में ये आपको हेल्प करे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर के सेशन को। तो सबसे पहले स्क्रीन पे देख रहे हैं यहाँ पे आज का कंटेंट। आज का कंटेंट है कि देश की फर्स्ट कोरोना वैक्सीन जो नेजल वैक्सीन है, सीधा आप नोज में लगा सकते हैं, इसके लिए कोई इंजेक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। रैमन मैग्सेसे प्राइस एक्चुअल में इसका संबंध Science & Technology से नहीं है, लेकिन क्यों लिया गया है मैं आपको बताऊंगा। इनफ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसलेरेटर, ये इसरो की एक बड़ी अचीवमेंट है। उसके बाद स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज, ये सप्ताह जो था 23 अगस्त से लेके फर्स्ट ऑफ सितंबर तक वर्ल्ड वाटर वीक, विश्व जल सप्ताह के रूप में मनाया गया, इसमें ये प्राइस दिया गया। फिर यहाँ पे देखेंगे युद्धाभ्यास वोस्तोक, फिर आईएनएस विक्रांत की बात करेंगे, India's first indigenous warship aircraft, ठीक है, यहाँ पे बात समझेंगे। उसके बाद देखेंगे भारतीय नौसेना ध्वज, जिसे चौथी बार चेंज किया गया, और सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक, ये एक्चुअल में अगस्त का है, लेकिन आपको ये आज मैं कवर कराऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले देखिए India's first nasal vaccine of corona, Covid का एक पहला ऐसा वैक्सीन जो जिसमें कि आप जैसे पोलियो ड्रॉप पीते हैं ना, पोलियो दो बूंद ड्रॉप आप पीते हैं, तो वैसे ही ये क्या है, नोजल ड्रॉप है, जिसमें चार ड्रॉप लगेंगे दोनों नॉस्ट्रिल में, दोनों नाक के जो छेद है इसे नॉस्ट्रिल कहते हैं, नासा छिद्र कहते हैं, उस नॉस्ट्रिल में टू प्लस टू चार बूंद से ये आपका कोविड से प्रोटेक्शन देगा। ये जो नोजल वैक्सीन है, नेजल वैक्सीन, बेसिकली इसका नाम आपको याद रखना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे ये जो नेजल वैक्सीन का नाम है आपको B B B V one five four भी आपको दिया जा सकता है, या फिर इनकोवैक भी नाम दिया जा सकता है, दोनों नाम से कह सकते हैं। इसका एक्चुअल ओरिजिनल नाम है, काफ़ी लंबा नाम है, है ना, जिसमें कि हम कहते हैं Bharat Biotech C H A D thirty six SARS CoV, है ना, एस कोविड नाइन्टीन। इतना लंबा नाम ना करके आप B B V one five four या इनकोवैक नाम से इसे जान सकते हैं। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये चिंपैंजी एडिनो वायरस वेक्टर्ड है। एडिनो वायरस जानते हैं जिनका जेनेटिक मटेरियल, जिसमें कि जेनेटिक मटेरियल मतलब उनमें आनुवांशिक पदार्थ क्या होता है, डीएनए होता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे डिसीज हमारे एडिनो वायरस से ही होते हैं, खासकर गैस्ट्रो और इंटेस्टाइन वाले, जिसमें कि आप गैस्ट्रिक वाला प्रॉब्लम कई बार कोई फेस करते हैं, या फिर इंटेस्टाइन आंत से संबंधित कई बार सर्दी जुकाम वाला भी होता है, वो सब क्या है, एडिनो वायरस से होते हैं। तो चिंपांजी जो हमारे पूर्वज ही हैं, उनसे उनके डी एडिनो वायरस यानी कि उनके जो डीएनए मटेरियल को हमने क्या किया, चेंज किया, और कोविड के प्रति जो काम करने वाले डीएनए सीक्वेंस को उसमें हमने उसमें क्या कर दिया, उसमें फिट कर दिया, या फिर कहा जाए कि उसे उससे इसको रिप्लेस कर दिया। तो उसके बाद क्या हुआ, अब ये एक ऐसी आ, जो है वैक्सीन ईजाद कर ली गई जिसमें कि आपको कोरोना के प्रति रेजिस्टेंस आपको प्राप्त होगा। बस याद रखिएगा, इसमें समझने वाली बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट समझने वाली बात है कि इसका नाम तो इनकोवैक या फिर B B V one five four, जो बेसिकली एडिनो वायरस वेक्टर्ड, वेक्टर्ड मतलब आपको ये पता है ना, जब वैक्सीन लगाया जाता है, आपको, आप सभी ने क्या है वैक्सीन लिया है, इंजेक्शन के फॉर्म में वैक्सीन लिया है, तो एक इनएक्टिव वायरस को, इनएक्टिव रियल का कोरोना वायरस को आपके बॉडी में इंजेक्ट किया गया है, बट उसका जो लीथल पार्ट है, उसका जो हार्मफुल पार्ट है, उसको उन्होंने क्या किया था, डीएक्टिवेट कर दिया था। अब आपके बॉडी में वो जब जाएगा तो आपके शरीर में क्या है, बी सेल और टी सेल एंटीबॉडी बनाएंगे और आपके बॉडी को रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो पहले कोविड पॉजिटिव आप इसलिए थे क्योंकि पहले वो लीथल था, घातक था, क्योंकि वो पार्ट एक्टिव रहा था और आपका एंटीबॉडी जो शरीर में बना वो उतना आपके लिए खा जो है फायदेमंद नहीं था और उसके सामने सरेंडर कर रहा था कोविड नाइन्टीन वायरस के सामने, और आप कोविड पॉजिटिव होते थे। अब ये बात समझ पा रहे हैं आप? तो ये जो पहला नेज़ल वैक्सीन है इसका नाम है, आप याद रखिएगा, इनकोवैक या B B one five four. Exam में पूछा जा सकता है किसने डेवलप किया, भारत बायोटेक ने डेवलप किया। भारत बायोटेक जो है एक बहुत बड़ी रिसर्च और फार्मा कंपनी है, हैदराबाद बेस्ड, जिसके डायरेक्टर जनरल हैं, चेयरमैन है, है ना, डॉक्टर कृष्णा एल्ला। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। और ये जो आपका इनकोवैक वैक्सीन होगा कोरोना के इन्फेक्शन और ट्रांसमिशन दोनों में ही प्रभावी होगा। ठीक है, बस इतनी सी बातें याद रखें, काफ़ी आपके एग्जाम के लिए। नाम याद रखें, कौन सी कंपनी बनाए है और इसका पूरा नाम अगर याद रखना चाहें तो ठीक है, अदरवाइज ये चिंपांजी एडिनोवायरस वेक्टर था, उसके वेक्टर कहने का मतलब वाहक का काम किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। आगे बढ़ते हम सेकंड में, ये देखिएगा Ramon Magsaysay prize. Ramon Magsaysay prize को कहा जाता है भारत में, सॉरी एशिया में, एशिया का नोबेल पुरस्कार इसे कहा जाता है। एशिया का नोबेल पुरस्कार मतलब कहा जाए एक काफ़ी प्रतिष्ठित प्रेस्टिजियस ये अवार्ड होता है जो छह क्षेत्रों में दिया जाता है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी याद रखिएगा, वो छह महत्वपूर्ण एरिया क्या है। ये है आपके सरकारी कामकाज में ज़्यादा अच्छा एक फिनोमिनल काम करने के लिए एशिया में, और उसके बाद देखते हैं समाज सेवा में अच्छे कार्य करने के लिए, है ना, सामुदायिक नेतृत्व के लिए, पत्रकारिता के लिए, साहित्य एवं कला क्षेत्र में और शांति एवं अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना के क्षेत्र में काम करने वालों को दिया जाता है। इसे शामिल करने का आज ये पर्पस ये है। न्यूज़ तो इसी सितंबर फर्स्ट वीक का ही है, बट यहाँ पे जितने भी इनका कंट्रीब्यूशन देख रहे हैं, जो नोबेल इन्होंने काम किया है, बहुत ही बड़े का बड़े स्तर पर इन्होंने काम किया है, और ये सभी का संबंध कहीं ना कहीं Science & Technology और एनवायरनमेंट सेक्टर से है। जैसे कि देखते हैं ये जो प्राइस विनर है उनका नाम है सोथियारा चिम, जो एक क्या है, एक साइकोलॉजिस्ट है। तो बच्चों में और वहाँ के लोगों में, कंबोडिया में खासकर उनके फिनोमिनल काम के लिए दिया गया है, उनको चिन्हित किया गया है। तदासी हटोरी एक जो है एक ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है, नेत्र रोग विशेषज्ञ है, जापान से इनको नाम दिया गया है। बर्नाडेट मैड्रिड, ये भी बाल रोग विशेषज्ञ है, है ना, चाइल्ड स्पेशलिस्ट है। और लास्ट देख रहे हैं कि गैरी बेनेचेगिग, ये क्या है, एक Environmental एक्टिविस्ट है, जो बेसिकली प्लास्टिक प्रदूषण को रोकने के लिए उनके अभूतपूर्व काम के लिए ये दिया गया है। थोड़े नाम डिफिकल्ट है, बट एक बार एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, रेमन मैग्सेसे बहुत प्रेस्टिजियस अवार्ड है। क्लियर हो गया आप सभी को। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। देखिए यहाँ पे अगला स्लाइड जो हमारा देखिए ये है आपका इसरो का एक बहुत बड़ा फिनोमिनल काम है। ये फिनोमिनल काम क्या है, देखिए यहाँ पे कि इसरो ने क्या किया है, एक ऐसा काम किया है कि जब भी हम चंद्रयान टू की बात करते हैं तो चंद्रयान टू कहते ही हमारे दिमाग में एक बात याद आती है कि भाई उसका ऑर्बिटर तो चक्कर लगा रहा है, अभी भी वो फंक्शनल है, लेकिन हमारा जो लैंडर जिसका नाम क्या था विक्रम, और उसके अंदर था प्रज्ञान जो हमारा क्या था रोवर था यानी रोबोट था।
ये दोनों के दोनों वहां पे लैंडिंग के दौरान डैमेज हो गए थे। बस इसी बात से याद रखिएगा, ये आईएडी नाम से शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म ना भी जाने तो ये आईएडी नाम से आप जानेंगे, है ना। हिंदी नाम भी डिफिकल्ट है, इंग्लिश नाम भी डिफिकल्ट है। बेसिकली ये कौन सी टेक्नोलॉजी है? इस टेक्नोलॉजी में ये कहता है कि जो पेलोड होता है, पेलोड का मतलब किसी भी सैटेलाइट में जो भी एडिशनल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस लगे होते हैं, जैसे कैमरा लगा है, सेंसर लगा है, रडार लगा होता है, कैमरा हाई रेजोल्यूशन वाले लगे होते हैं, बहुत सारे दूसरे छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं, सबको सम्मिलित रूप से एक साथ हम क्या कह देते हैं, पेलोड कह देते हैं। तो वो पेलोड की लैंडिंग को क्या कर रहा है, आसान कर दे रहा है। एक्चुअल में क्या करता है कि ये देख रहे हैं एक साउंडिंग रॉकेट है, एक साउंडिंग रॉकेट को छोड़ा गया और वापस लैंड करने का प्रयास किया गया, तो ये जो है हम यहाँ पे फेल हो गए थे। इस कारण हमारा लैंडर, यानी कि कहा जाए कि वो जो हमारा विक्रम था वो फेल हो गया था। अब इस बार हम फेल नहीं होंगे। याद रखिए चंद्रयान के तीन महत्वपूर्ण मिशन, जिसमें कि चंद्रयान थ्री वर्ष 2023 में छोड़ा जाना है, है ना, चंद्रयान 2023 में छोड़ा जाना है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। चंद्रयान थ्री, चंद्रयान वन कब हुआ था? चंद्रयान वन 2008 में हुआ था। चंद्रयान टू कब हुआ था? 2019 में हुआ था, ठीक है। और चंद्रयान थ्री जो है वो 2023 में छोड़ा जाना है। तो ये टेक्नोलॉजी क्यों महत्वपूर्ण है भारत के लिए या इसरो के लिए? इसलिए महत्वपूर्ण है कि जो भी इंटरप्लेनेटरी मिशन होगा, अंतर्ग्रही जो मिशन होगा, वहां पर ये बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा कि हार्ड लैंडिंग अब नहीं होगी, अब सॉफ्ट लैंडिंग होगी, क्योंकि ये उसी के लिए है। बेसिकली क्या है, देखो कि कोई भी ऐसे, अ, जो है ग्रह या पिंड या कोई भी ऐसा चीज जिसमें सैटेलाइट वगैरह, जिसमें अर्थ पे, मंगल पे, यहाँ तक कि चंद्रमा पे, मून पे, वहां पे जब क्या होगा, उसको लैंडिंग कराना होगा, तो हम क्या करेंगे, इसे, इस टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे और हम हार्ड लैंडिंग नहीं होगी और हमारे लिए वो मिशन सफल होगा। चलो एक क्वेश्चन आप आंसर करिए। चंद्रयान टू में तो हमने देखा तीन प्रकार की चीजें थी, एक था क्या है लैंडर, है ना, एक था क्या है आपका रोवर, और एक था क्या है आपका ऑर्बिटर। ऑर्बिटर मतलब, ऑर्बिटर मतलब ऑर्बिट के चारों तरफ चक्कर लगाना, ऑर्बिट मतलब पृथ्वी के चारों तरफ वह कक्षा जहां पे कोई सैटेलाइट परिक्रमा करती है, रिवॉल्विंग करती है, उसे हम उसका ऑर्बिट कहते हैं। प्लेटो का, सॉरी प्लूटो का जो है वो ऑर्बिट नहीं है, इसलिए उसको हम ग्रह के लिस्ट से रिमूव कर दिए, क्योंकि उसका खुद का ऑर्बिट है ही नहीं, याद रखिएगा। तो मैं क्या पूछ रहा हूं कि चंद्रयान टू में क्या है, तीन पार्ट हैं, लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर, ये तीनों थे। ऑर्बिटर जो है अभी उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, ये दोनों क्या है, डिस्ट्रॉय हो गए। तो आपको ये आंसर ये करना है कि 2023 में जब हम चंद्रयान थ्री छोड़ेंगे तो क्या नहीं भेजेंगे या क्या भेजेंगे।
तो ये थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्या है इसका आंसर अगर मैं बताऊं तो ऑर्बिटर इज ऑलरेडी फंक्शनल, ये पहले से ही काम कर रहा है। लैंडर एंड रोवर इज जो है वो फेल्ड हो गए थे, वो हार्ड लैंडिंग हो गई थी, डैमेज हो गया था। तो चंद्रयान थ्री में हम ऑर्बिटर नहीं भेजेंगे, हम लैंडर और रोवर भेजेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बस इस टेक्नोलॉजी के बारे में बस इतना जानिएगा कि ये हमने वा-, वातावरण में या फिर जो भी एटमॉस्फेयर में जब हम एंट्री करेंगे तो इसकी स्पीड को स्लो करेगा, क्योंकि ऊपर से नीचे जब भी आते हैं तो ग्रेविटी जो होती है उसके कारण इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हमारे पास आता है स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज। सबसे पहले याद रखिएगा वर्ष 2022 का राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय जल सप्ताह वर्ल्ड वाटर वीक जो है वो कब से कब तक है, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। तो ये है आपका that is 23 अगस्त से लेकर हमारे पास आता है फर्स्ट ऑफ सितंबर। तो यहाँ पे दो बातें हैं कि आपको पूछा जाए स्टॉकहोम वाटर प्राइस तो अलग नाम आएगा और स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइस आएगा तो अलग विनर होंगे। यहाँ पे एक स्टूडेंट का नाम ऊपर देख रहे हैं इमेज में, कनाडा की एक छात्रा है एनाबेली एमरेशन, है ना। इनका काम था एल्गल ब्लूम, एल्गल ब्लूम मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा, एल्गल ब्लूम के उसके ट्रीटमेंट और उसके रोकथाम के तरीके पर उनके क्या है रिसर्च के लिए ये जो, जो है इनका जो स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइज 2022 का इनको अवार्ड यानी उनका प्राइस मिला है, ठीक है। तो ये जो प्राइस मिला है एल्गल ब्लूम को लेकर है। एल्गल ब्लूम में क्या होता है मैं बताऊंगा अभी, थोड़ा पेशेंस रखिए। उससे पहले आपको कंफ्यूजन हो एग्जाम हॉल में, ये बात ध्यान रखिएगा कि जो स्टॉकहोम वाटर प्राइस है या स्टॉकहोम जूनियर वाटर प्राइस है, एक्चुअल में जल के क्षेत्र में, वाटर के क्षेत्र में, जल संरक्षण के क्षेत्र में या कोई भी जल प्रदूषण को रोकने के लिए अल्टीमेटली वाटर को लेकर किसी भी प्रकार के असाधारण कार्य कोई करता है तो ये प्राइस दिया जाता है। विश्व का सबसे प्रतिष्ठित प्राइस है वाटर कंजर्वेशन के सेक्टर में या फिर जल के सेक्टर में, ठीक है। ये देख रहे हैं जल पुरस्कार सबसे नोबेल प्राइज ऑफ वाटर कहा जाता है स्टॉकहोम वाटर प्राइज को। और एक्चुअल में इसके जो स्टॉकहोम वाटर प्राइज के जो विनर थे एमेरिटस विल्फ्रेड ब्रटसर्ट, ठीक है। तो बस ये नाम डिफिकल्ट है बट आपको ये करना पड़ेगा, ठीक, ये बात ध्यान रखना है, एमेरिटस विल्फ्रेड ब्रटसर्ट, ठीक। और इनका काम क्या था, वेपराइजेशन और जो है जल विज्ञान के लिए, हाइड्रो, अ, हाइड्रोलॉजी के लिए कहा जाएगा, जल विज्ञान के लिए इनका काम था। तो ये इनका नाम है, ठीक है। ये स्टॉकहोम वाटर प्राइज है, लेकिन इनका संबंध इधर से है। इनका संबंध है कि एल्गल ब्लूम या प्रवाल प्रस्फुटन के लिए बेसिकली इनका योगदान था। अब सुनिए प्रवाल प्रस्फुटन क्या होता है। आपके आसपास कभी भी कहीं पे पानी भरा हो तो उसे आप देख सकते हैं।
अक्सर हम क्या देखते हैं कि किसी भी जल स्रोत में अक्सर देखना कि पूरा एरिया कई बार क्या होता है, वहां से पूरा ग्रीन हो जाता है। मतलब किसी ऐसे शैवाल का असाधारण वृद्धि, the abnormal growth of the algae due to the due to the nitrogen and the phosphorus. ठीक है, नाइट्रोजन और फास्फोरस ये दोनों क्या है, मैक्रो न्यूट्रिएंट में आते हैं किसी भी पौधे के लिए। तो एल्गी भी एक पौधा है। तो क्या होता है कि प्रदूषित पानी में क्या है, फर्टिलाइजर्स या दूसरे ऐसे घरेलू वेस्ट या कई तरीके से क्या होते हैं, बहुत सारे केमिकल्स वगैरह जाते हैं। यदि उसमें नाइट्रोजन फास्फोरस या नाइट्रेट और फास्फेट भी कह सकते हो आप, एग्जाम में पूछा गया है तो, उसकी मात्रा बढ़ गई तो शैवाल का जो है असाधारण ग्रोथ हो जाता है, जिसके कारण पूरा एरिया क्या है उस शैवाल से पट जाता है, मतलब पूरी तरह से फैल जाता है, पानी दिखता ही नहीं, ऐसा लगता है कि ये कोई एक गार्डन टाइप का है, यानी कि घास का पूरा मैदान टाइप का है। ये आप छोटे मोटे डबरी में भी दिख जाएगा, बड़े तालाब में भी दिख जाएगा, और कहाँ कहीं पे भी पॉल्यूशन है वहीं पे ही दिखेगा, क्लीन वाटर में नहीं होता ये। अब यहाँ पे इसका, इसको मैं क्यों बता रहा हूँ, इसको बताने का पर्पस ये है, ये Environment का, Environment के सेक्टर की बहुत बड़ी घटना होती है एल्गल ब्लूम। यूपीएससी से लेके cgpsc, एमपीपीएससी या अलग-अलग राज्य स्तर के एग्जाम, इन सभी पे एग्जाम में ये एक इम्पॉर्टेंट एक कंसेप्ट होता है जो पूछा गया है ऑलरेडी। ठीक है, तो अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करेंगे तो एल्गल ब्लूम या प्रवाल जो है, ये प्रवाल प्रस्फुटन आपको दिख ही जाएगा। अब होता क्या है कि पूरे पानी के ऊपर ग्रीन लेयर हो गया एल्गी का। अब क्या होगा, प्रॉब्लम ये होगी कि पानी के अंदर मान के चलिए यहाँ पे जैसे ये पानी है, ये नीचे क्या है, पानी है। अब सनलाइट नीचे पेनिट्रेट करके जा ही नहीं पाएगी। जब पेनिट्रेट करके नहीं जा पाएगी तो पानी के अंदर रहने वाले दूसरे पौधों के लिए क्या हो जाएगा, उसको फोटोसिंथेसिस में प्रॉब्लम होगी, मतलब वो प्लांट के लिए एडवर्स कंडीशन बन जाएगा नीचे जो है। ठीक है, अब वो प्लांट ही ग्रो नहीं करेगा तो उसको खा के रहने वाले कोई भी जू प्लैंकटॉन या छोटी मोटी मछलियों पर प्रॉब्लम आ जाएगा, मतलब पानी का जो है फूड चेन डिस्ट्रॉय हो जाएगा, फूड चेन जो है टूट जाएगा। अब प्रॉब्लम सभी जीव पे सभी पर हो गई। ठीक है, बात समझ पा रही है। तो पहला क्या है, नीचे जो है सनलाइट पेनिट्रेट करके नीचे जो है नहीं जा पाती, क्योंकि ऊपरी लेयर पूरा कवर्ड है एबनॉर्मल ग्रोथ ऑफ एल्गी के कारण, प्रवाल सॉरी जो आपके शैवाल जो होते हैं बहुत ज़्यादा फैल गए इसके कारण। तो शैवालों के बहुत ज़्यादा फैलने के कारण एक तो सनलाइट नहीं जा पाती, दूसरा ऑक्सीजन नहीं जा पाता। किसी भी पानी में अगर 8 मिलीग्राम पर लीटर तक जो है ऑक्सीजन सॉल्युबल है तो वो पानी बहुत अच्छा पानी कहा जाएगा। 8 से 9, 10, 11 जो भी हुआ वो और अच्छा क्लीन वाटर में कन्वर्ट होगा। लेकिन 8 से नीचे हो गया, 8 से 6, 5, 4 हो गया, तो फिर वो उसमें कंटामिनेशन यानी कि संदूषित या प्रदूषित स्तर आना चालू होता है। तो इसलिए यहाँ पे जब जो है आपका शैवाल प्रस्फुटन होता है तो ये शैवाल प्रस्फुटन के कारण बेसिकली प्रॉब्लम क्या होती है कि जो एक्वेटिक दूसरे फ्लोरा फौना है, दूसरे जो वनस्पति जंतु हैं, उस पर क्या है, उनके अस्तित्व पर फिर प्रश्न चिन्ह उठ जाता है, उनकी डेथ हो जाती है, वो सड़ने लगते हैं, फिर उसी डबरी से बदबू आने चालू होती है। ठीक है, याद रखना ये बात। ये शैवाल प्रस्फुटन, शायद मैंने प्रवाल बीच में एक आध बार कहा तो उसको शैवाल करेक्ट करिएगा। ठीक है, शैवाल प्रस्फुटन है एल्गल ब्लूम। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। तो आपको यहाँ पे इसमें देख ही रहे हैं कि जो फिश है, सिप है, बहुत सारे जो मैमल्स हैं, बर्ड्स वगैरह, सबको क्या है, इसका जो है खामियाजा भुगतना पड़ता है, क्योंकि आपस में फूड चेन जुड़े होते हैं। ठीक है, बस इतनी बातें याद रखेंगे। ये एनाबेली का एम, एनाबेली एमरेशन और यहाँ पे ये जो डिफिकल्ट नाम है एमेरिटस विल्फ्रेड ब्रेडसर्ट, ये दोनों प्राइस आप याद रखिएगा, है ना। वाटर के सेक्टर में नोबेल प्राइज कहा जाता है। अब देखिए एक जो है युद्धाभ्यास, देखिए अक्सर हम क्या करते हैं, दो देशों के बीच में इस प्रकार का अभ्यास होते रहता है। तो ये इस बार हमारे लिए खास क्यों है? हमारे जो दो दुश्मन कंट्री, एक पाकिस्तान दूसरा चाइना, तो इस बार चाइना के साथ हम वहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे हैं। अब ये चाइना के साथ एक्सरसाइज क्यों कर रहे हैं, इसको भी समझ लीजिए। जब दो देशों के बीच में इस प्रकार युद्धाभ्यास होता है तो आपस में कोऑर्डिनेशन रखना, उनके टेक्नोलॉजी को समझना, हमारी टेक्नोलॉजी कितनी प्रभावी है उनके सामने, ये सब चीज़ें पता चल जाती हैं। और हमारी कंट्री के लिए भी अच्छा हो जाता है कि हम कितने सशक्त हैं, पावरफुल हैं। दूसरा, हम इंटरनेशनल लेवल पे ये भी जान लेते हैं कि एक्चुअल में वॉर के कंडीशन में या उस सिचुएशन में हम हमको क्या इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। तो प्रतिभागी सैन्य दलों के बीच में आपका टेक्नोलॉजी और का आदान प्रदान भी होता है और समन्वय भी, कोऑर्डिनेशन भी स्थापित होती है। ये युद्धाभ्यास का नाम याद रखिएगा वोस्तोक था। वोस्तोक है जिसमें न केवल चाइना बल्कि बहुत सारे कंट्री शामिल हो रहे हैं। इसमें आपका रशिया है, एक्चुअल में हम रशिया में ही ये सब चीज़ करने वाले हैं, है ना। रूस में एक से लेकर सात सितंबर तक ये अभ्यास होने वाला है, है ना, ऑलरेडी हुआ है। और यहाँ पे इसमें भारत से करीब सात से आठ गोरखा राइफल जो बहुत ही बहुत ही सशक्त हमारे आर्मी के पार्ट होते हैं, है ना, इनके जो है ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसके अलावा चीन, लाओस, मंगोलिया, ऐसे दूसरे सीरिया वगैरह जैसे कंट्रीज़ भी और सोवियत रूस के बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ में आ, कहना चाहिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो बस एक ही नाम इंपॉर्टेंट है, वोस्तोक। वोस्तोक का नाम याद रखिएगा। और दूसरा यहाँ पे कब से कब तक हुआ था और इसमें चाइना भी, चाइना के साथ भी हम पार्टिसिपेशन कर रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसमें स्टैटिक वाली बात कुछ आपको समझने के लिए है नहीं, है ना। उसके बाद बात करते हैं INS Vikrant. Yes, very very important. INS Vikrant की बात जब हम कहते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले कुछ महत्वपूर्ण बातों को समझनी है। ये ऊपर देख रहे हैं ये आईएनएस विक्रांत है, ये देख रहे हैं आईएनएस विक्रमादित्य है। ये आईएनएस होता क्या है, इंडियन नेवल सिस्टम। ठीक है, इंडियन नेवल सिस्टम की बात जो करते हैं, आईएनएस आपका विक्रांत ये भारत का प्रथम स्वदेशी, वह एक्चुअल में 76% क्या है, स्वदेशी है, पूरा स्वदेशी नहीं है, लेकिन स्वदेशी हम कहेंगे इसे क्योंकि इसका मेजॉरिटी पार्ट हम यहाँ पे हम अपने भारत में ही किए हैं, जिसमें कि इसकी डिजाइनिंग से लेके इसकी मैन्युफैक्चरिंग हम इंडिया में किए हैं। अब ये आईएनएस विक्रांत का जो है ये एक्चुअल में कहा जाए एक नया वर्जन है हम कह सकते हैं। एक्चुअल में आईएनएस विक्रांत सबसे पहले हम उसे हम इंपोर्ट कर चुके थे। उसे कहाँ से किए थे इंपोर्ट, आइए मैं उसे बताऊंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा पहले इन पॉइंट को कर देता हूं। ये जो भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है, है ना, एयरक्राफ्ट है, ये देख रहे हैं भारत का सबसे बड़ा है। इससे पहले आईएनएस विक्रमादित्य था, अब क्या है उसे रिप्लेस करते हुए स्वदेशी अपना भारत का खुद का डिज़ाइन किया हुआ खुद का बना यहाँ पे जो है ये वॉरशिप है, ये ये जो आपका विमान वाहक पोत है जिसको किसने बनाया है, डिफेंस सेक्टर के बहुत सारे पीएसयूज हैं, उनमें से एक पीएसयू का नाम है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, इसने बनाए हैं। कोचिन मतलब कोची बेस्ड, केरल के कोची में स्थित है। बीस हजार करोड़ इसकी लागत है, बहुत बड़ा ये अपना विमान वाहक पोत है। एक साथ में करीब देखेंगे इसमें 25 से लेके 30-35 तक आपका क्या है एयरक्राफ्ट रह सकते हैं, उड़ सकते हैं, ठीक है। और इसके बारे में याद रखिएगा कि आईएनएस विक्रांत की विरासत को सम्मान देने के लिए हमने इसे फिर से क्या है आईएनएस विक्रांत दिया था। इस कारण मैंने कहा कि ये आईएनएस विक्रांत पहले कभी आ चुका था, लेकिन तब इंपोर्टेड था, तब वो आयातित था, अब ये आयातित नहीं है, अब इसे हमने खुद बनाया है, ठीक है। कुछ ऐसे इक्विपमेंट जरूर जरूरत पड़े, है ना, कुछ तो जिसमें आप कह सकते हैं 24% क्या है, कुछ बाहरी चीज़ें जरूर लगी, लेकिन 76% पार्ट जो है हमारा भारत का खुद का है और टेक्नोलॉजी भी अपनी है, इसलिए हम स्वदेशी ही इसे कहेंगे। अब बात समझते हैं कि ये जो आईएनएस विक्रांत है और इसके बाद आईएनएस विक्रमादित्य है, तो देखो अभी भारत के पास कुल कितने हमारे पास आ, कहना चाहिए विमान वाहक पोत है या एयरक्राफ्ट कैरियर है अगर कहा जाए तो आप क्या कहेंगे, टोटल 2 है, 2 है, ठीक है। भारत के पास कितने पनडुब्बी है, सबमरीन है कहा जाएगा तो 15 है। सबमरीन और इसमें अंतर क्या होता है थोड़ा सुन लीजिए, फिर मैं आपको वो सीक्वेंस बताऊंगा, ठीक है। तो सबमरीन क्या होते हैं, पानी के अंदर रहते हैं, पनडुब्बी। अब वो महीनों महीनों तक पानी के अंदर रहते हैं, वो इंजन से चल रहे होते हैं। कभी तो उसमें यहाँ पे पनडुब्बी वाली बात भी आएगी तो दो टाइप की पनडुब्बी आएंगी, स्कॉर्पियन सीरीज वाले जो डीजल इंजन से चलते हैं, और दूसरा हमारा न्यूक्लियर सबमरीन, जो भारत के पास दो ही न्यूक्लियर सबमरीन है, एक्चुअल में तीन है, लेकिन एक को हमने रिटायर्ड कर दिया तो हम अब हमारे पास दो ही बचेंगे। तीनों का नाम मैं अभी नोट करा दूंगा या लिख ही लीजिए। चलो देखिए, आईएनएस चक्र, आईएनएस चक्र हमारा फर्स्ट न्यूक्लियर सबमरीन था जिसे हमने रशिया से इंपोर्ट किया था, लीज पे लिया था। अब वो लीज अवधि समाप्त हो गई, अब वो उसे वापस जाना है, इसलिए उसे रिटायर करना है, डीकमीशन करना है।
कमीशन और डीकमीशन दो शब्द होता है। कमीशन मतलब आपको आर्मी में, सॉरी, आपको उसको नेवी में शामिल करना होता है। डीकमीशन मतलब उसे क्या करना होता है, रिटायर करना होता है। तो आईएनएस विक्रांत को हम क्या किए हैं, कमीशन किए हैं, शामिल किए हैं नेवी में। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने उसे क्या है, आ, क्या किया है, शामिल करवाया। उनके वो आए भी थे और उसको उनके नेतृत्व में ये चीज़ शामिल किया गया। और कुछ इसमें हमारा जो फ्लैग है, इसका ध्वज है, उसे भी बदला गया, उसे हम देखेंगे अगले स्लाइड में। अब सुनिए, मैं जो बताने चाह रहा हूँ कि जो आईएनएस चक्र है ये पहला न्यूक्लियर सबमरीन था। दूसरी बात आईएनएस अरिहंत, ये हमारा दूसरा न्यूक्लियर सबमरीन है। और तीसरा है हमारे पास क्या है, आईएनएस अरिघाट, ये तीसरा न्यूक्लियर सबमरीन है। अब बात समझिए कि आईएनएस चक्र को अब रिटायर करने वाले हैं, रिटायर कर दिए तो अब बचा क्या है, दो ही बचा, आईएनएस अरिहंत और आईएनएस आपका अरिघाट। तो वो तो पानी के अंदर जाता है सबमरीन। अब ये भी, इसको भी आईएनएस वर्ड यूज़ कर रहे हैं। तो जब भी क्या होता है कि जो डीजल इंजन वाले स्कॉर्पियन सीरीज वाले होते हैं या कोई भी न्यूक्लियर सबमरीन को जब ज़रूरत पड़ती है आ, उसके उसको चार्ज करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, तो एक बार सतह के ऊपर आएंगे, यहाँ पे वो चार्ज होंगे, वापस फिर चले जाएंगे। लेकिन इसमें नुकसान क्या होता है कि हमारे जो नेबर कंट्री या दुश्मन कंट्री को उस सबमरीन की लोकेशन पता चल जाती है। इसी कारण तो न्यूक्लियर सबमरीन बना रहे हैं, एक बार अंदर गए तो कई साल तक वो अंदर रह सकते हैं, है ना। याद रखिएगा, भारत 2000 सन 2000 से लेकर 2030 तक 24 न्यूक्लियर 24 टोटल सबमरीन बनाने पर काम कर रहा है, जिसमें कि जल्दी प्राप्त करने के लिए 6 सबमरीन हमको जल्दी प्राप्त करना है, इसलिए प्रोजेक्ट 75 लॉन्च किया गया था, जो आपके पीएससी में पूछा भी गया है, वो सबमरीन के लिए था। तो ये जो सबमरीन, ये तो ये तो क्या है, आपके विमान वाहक पोत हैं। ये जब विमान वाहक पोत हैं, इसके कई मल्टीपर्पस होते हैं। पहला यहाँ पे देख रहे हैं, एक बार में 25 से लेके 30-35 तक आप देखते हैं अलग अलग यहाँ पे एयरक्राफ्ट जा सकते हैं, रह सकते हैं। तो एक चलता फिरता नेवल बेस है समुद्र में, point number one. Point number two कि ये सबमरीन को चार्ज करने भी मदद करता है। पॉइंट नंबर थ्री, यहाँ पे बहुत बड़ा नेवी का दल होता है जो नौसेना के रूप में वहाँ पे तैनात होता है और आपकी बॉर्डर को या फिर कहा जाए आपकी सीमाओं को क्या है, ये सुरक्षित करता है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे रक्षा उत्पाद भी रखे जाते हैं जो युद्ध काल में आपको मदद करेंगे। ठीक है, तो इन बातों को यहाँ पे आपको जानना है। अच्छा, अब सुनिए कि जो मैं बात बता रहा था कि ये जो अलग-अलग सबमरीन है, सबमरीन सॉरी अलग-अलग जो आपकी विमान वाहक पोत है, दो तो देख रहे हैं। तो आईएनएस विक्रांत के बारे में कुछ और बातें आई हम समझते हैं। तो यहाँ पे आईएनएस विक्रांत के बारे में कुछ बातें, जैसे कि सबसे पहले हम आईएनएस ये विक्रांत जब हम इंपोर्ट किए थे, ये आईएनएस विक्रांत ये क्या था, इंपोर्ट किए थे हम कहाँ से किए थे, आपके you United kingdom से, है ना। हमने यूनाइटेड किंगडम से इसे इंपोर्ट किया था। किस वर्ष स्टार्ट किया था, 1961 में, और ये कब तक चला, हम इसे यूज़ किए 1997 तक।
मतलब 61 में डीकमीशन, अ, कमीशन हुआ और 97 में डीकमीशन हो गया। अब ये इसका योगदान भी बहुत था क्योंकि इसने भारत और पाकिस्तान के वॉर में 1971 के वॉर में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। अब ये डीकमीशन हुआ, उसके पहले ही हम देखते हैं हमारे पास दूसरा हमारे पास क्या आ गया, अपना आईएनएस आ गया, Indian naval system Viraat, INS Viraat आया। आईएनएस विराट को हम रूस से लिए थे और रूस से कब लिए थे तो याद रखिएगा, ये देखिए 1907 में स्टार्ट हुआ है तो इसको समाप्त होने के पहले ही हम लेंगे क्योंकि भारत की सुरक्षा का सवाल है। तो ये थे, थे 1987 में हम लिए थे, जो वर्ष 2016 तक इसको हमने सर्विस लिया, उसके बाद वो रिटायर्ड हो गया। अब फिर से वही बात कि 2016 के रिटायर होते तक तो वेट करेंगे नहीं, उससे पहले ही हम इसे नया वाला लेंगे। तो अगला हमारा जनरेशन का आ गया आईएनएस विक्रमादित्य, और ये अब तक का क्या है, विक्रमादित्य भारत का सबसे बड़ा विमान वाहक पोत था, अब नहीं है। क्यों नहीं है? अब आईएनएस विक्रांत जो अभी इस वीक में क्या है, कमीशन हुआ है, कमीशन नहीं हुआ है एक्चुअल में, इसका जो है शामिल किया गया है। अभी एक्चुअल में इसकी सर्विसेज जो है अगले वर्ष मतलब 2023 से क्या है प्रारंभ होगी। तो ऑफिशियली ये सब चीज़ें हो गई है, बस उसे जो है बाद में शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो आईएनएस विक्रमादित्य जो है ये देखते हैं, आईएनएस विक्रमादित्य हमारे पास एक अगला जो है एक बहुत बड़ा विमान वाहक पोत था जिसे हम वर्ष 2013 में क्या है इसे शामिल किए। 13-14 लिख लीजिएगा, कुछ एक्चुअल में 13 को हमने इसे मंगाया था लेकिन 14 में वर्ष 2014 में इसे शामिल किए थे। ये सबसे बड़ा हमारा विमान वाहक पोत था, ठीक है। इसे कहाँ से लिया गया तो लिख लीजिए, ये भी लिया गया था आपके रूस से लिया गया था, ठीक है, आपके रशिया से लिया गया था। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो आईएनएस विक्रांत, फिर आईएनएस विराट, फिर आईएनएस विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य हमारे पास अभी भी सर्विसेज मिल रही है, पिछली स्लाइड में मैंने बताया। और इसके बाद अभी देखते हैं कि 2022 में आईएनएस विक्रांत एक पूर्णतः स्वदेशी तो नहीं लेकिन स्वदेशी मॉडल पर हमारा क्या है नया अपना विमान वाहक पोत बन गया है। अब भारत में क्या है दो विमान वाहक पोत हो गए, एक आईएनएस विक्रमादित्य, दूसरा आईएनएस विरा-, विक्रांत। अब ये बात भी ध्यान रखिएगा कि अपने चाइना, बाजू में चाइना के पास भी कितने विमान वाहक पोत हैं, तो दो ही पोत हैं जिससे हमको खतरा है, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, इस स्लाइड में देखिए कि भारतीय नौसेना का जो ध्वज था, ये ध्वज था एक्चुअल में 2050 के बाद 4 बार बदला गया है, ठीक है। तो उसमें हम देखते हैं कि 2022 के पहले, अभी सितंबर के पहले अगर देखेंगे तो इस प्रकार यहाँ पे ये जॉर्ज क्रॉस होता है, है ना, जॉर्ज क्रॉस के बीच में यहाँ पे सत्यमेव जयते लिखा था और इंडिया का फ्लैग यहाँ पे देख रहे हैं ऐसा था। अब क्या है, इंडिया का फ्लैग एज इट इज़ है, ये क्रॉस को जो है हटा दिया गया और छत्रपति शिवाजी के जो है उनके झंडे से प्रेरित होते हुए यहाँ पे आ, ये नया जो है आपका आ, जो है सिंबल लगाया गया है। ये जो आपका सत्यमेव जयते वाला है, ये चक्र यहाँ पे ले आया गया है। आपको यहाँ पे बस एक बात याद रखनी है कि ये जो है आपकी आईएनएस विराट के क्या है, आईएनएस विराट के क्या है अनावरण के समय इसे क्या इसका अनावरण किया गया है। और दूसरा हम यहाँ पे बात करेंगे आईएनएस विरांत को, विक्रांत को जब लॉन्च कर रहे थे तो लॉन्च करने के दौरान अब जो है हम नया पताका, नया ध्वज जो है अब इसमें लगा रहे हैं, है ना। छत्रपति शिवाजी के महाराज से आ, के निशान से प्रेरित है, जो समुद्री सेना उनकी काफ़ी मजबूत थी ऐसा माना जाता है, है ना, इतिहास में हम पढ़ते हैं, तो उसी को प्रेरित मानते हुए, प्रेरणा लेते हुए हम किए हैं। सम नो वरुणः इसमें लिखा है, बस याद रखिएगा आपकी जानकारी के लिए केवल है, ये एग्जाम में पूछेगा नहीं। भारतीय नौसेना 2050 के बाद, 1950 के बाद देखते हैं first time, second time, third और ये फोर्थ टाइम, चार बार ये चेंज हुआ है, ठीक है। ओवरऑल पांच कह सकते हो, है ना, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि अलग-अलग समय में आया है, लेकिन आपको इससे पहले ये था, अब ये हो गया, बस इतनी बातें याद रखनी है, ठीक है। इसमें और इसमें सेम देख रहे हैं तो इसमें सत्यमेव जयते नहीं लिखा था, इसमें सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, बस इतना चेंज हुआ था, ठीक है। तो ये चेंज होते रहता, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस बार जो है बदल, ऐसा कहा गया कि ये ब्रिटिश उपनिवेश की याद दिलाती है, इसलिए वो जॉर्ज क्रॉस को, ये वाला जो क्रॉस है, जो एक एक्चुअल में कहा जाए एक क्रिश्चियन वॉरियर था, उसको जो है हटा दिया गया है। अब उस वो उसको ये कहा गया कि अब वो औपनिवेशिक काल की याद नहीं दिलाएगा, अब हम केवल और केवल क्या है भारतीय चिन्हों से ही हमारा नौसेना का ध्वज होगा, ऐसा माना गया, ठीक है। बाकी डिटेल्स इसमें ये करना लिखना चाहें तो लिख लें, बाकी इसमें कुछ खास बात नहीं है। लेटेस्ट को देखना, क्रॉस को हटाया गया क्या और नौसेना क्रेस्ट को शामिल किया गया, बस इतना याद रखिएगा। बाकी आपको जो है ये चीज़ें I hope समझ में आई होगी। अब यहाँ पे बात करते हैं, ये आजकल में अगस्त की घटना है, लेकिन मुझे आपको आज बताना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि हम अगस्त के कुछ current affairs और जुलाई लास्ट के कुछ करंट अफेयर हम जो है बीच में स्किप कर गए थे, उसे मैं आपके लिए फिर समक्ष लेकर आऊँगा, ठीक है। आप बिल्कुल वरीड मत करिएगा। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हर वो ज़रूरी चीज़ जो आपको मुझे लग, मुझे जो लगता है आपके लिए वो रेलेवेंट है, वो सब चीज़ें आपको मैं प्रोवाइड करूँगा। आज के इस सेशन में यहाँ पे देखिए, भारत की पहली ऐसी लेडी साइंटिस्ट जिनका कंट्रीब्यूशन लिथियम आयन बैटरी के आ, उस पर रिसर्च के लिए था, जिसके कारण सभी ई व्हीकल्स, ई कार और इलेक्ट्रॉनिक जो बैटरी वगैरह, जो सब चीज़ें जो बैटरी वगैरह देख रहे हैं, ये लिथियम आयन बैटरी के कारण है। और इसमें इनका जो है असाधारण योगदान के लिए जो है भारत की सबसे बड़ी, सबसे बिगेस्ट जो है scientific institute council of scientific and industrial research CSIR की ये पहली महिला महानिदेशक डायरेक्टर जनरल बनी है। ठीक है, नाम है डॉक्टर नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी, तमिलनाडु से बेस्ड है, तमिलनाडु से आती है। और सीएसआईआर जो है जिसकी स्थापना भारत में आज़ादी के पहले ही हो गई थी। नेहरू भटनागर आप प्रभाव अगर आप जानते हैं तो इस सीएसआईआर की घटना उसी समय हुई थी, है ना। Renowned scientist doctor Shanti Swarup Bhatnagar और पंडित नेहरू दोनों के संयुक्त प्रयासों से भारत में पहली बार council of scientific and industrial research की स्थापना हुई थी और 1940 के इस दशक को ही आधुनिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के का जो है शुरुआती दशक माना जाता है। ठीक है, तो कब स्टार्ट हुआ मॉडर्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट अगर पूछा जाए तो 1940 का डिकेड होता है, 1940 का दशक होता है। सीएसआईआर है ना, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान संगठन की स्थापना इस वर्ष हुई थी 1942 में। ठीक है, डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर जो एक रिनाउंस जो है साइंटिस्ट थे, केमिस्ट्री के बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, है ना, उनकी मदद से ये हुई थी। और अभी भी ये सीएसआईआर भारत की बड़ी संस्था है। इनके करीब 38 से लेकर 39 अलग-अलग जो है अलग लैब हैं और इनका जो है सब के सब वहाँ रिपोर्ट करते हैं। जो भी रिसर्च पब्लिश होती है, रिसर्च पेपर पब्लिश होते हैं, कई बार जो आर्टिकल्स वगैरह आते हैं, ये यहाँ पे सीएसआईआर वो पूरा वहाँ पर सबमिट होती है। और सीएसआईआर जो है रिसर्च सेक्टर पे काम करने वाली या साइंटिफिक सेक्टर पे काम करने वाली भारत की सबसे बड़ी संस्था है, है ना। भारत का सबसे बड़ा आर एन डी इंस्टीट्यूट जो है ऑर्गेनाइजेशन है। बिफोर इंडिपेंडेंस की जो है स्थापना हुई थी। आप लोग मुझे ये बताइए, इसका स्टैटिक पार्ट में बता देता हूँ, आज़ादी के पहले भारत में कितने ऐसे वैज्ञानिक संस्थान स्थापित हुए हैं, तो चार याद रखिएगा। ठीक है, एक तो आपको सीएसआईआर मैंने बता ही दिया है ना, यहाँ पे मैं बता देता हूँ सीएसआईआर एक है, है ना, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है जिसकी स्थापना हम देखते हैं, sorry Tata institute of fundamental research है, ठीक है, Tata institute of fundamental research है, ये दूसरा है। उसके बाद याद रखिएगा ICAR, Indian council of agriculture research और Indian council of medical research, ये चार बड़े-बड़े संस्थान हैं भारत में। टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट ऑफ इंडिया में इन चारों संस्थानों का बड़ा योगदान है। ठीक है, ये एग्रीकल्चर सेक्टर पे Indian council of agriculture research, Indian council of medical research जो अभी आईसीएमआर है, इसकी स्थापना उस समय है ना हो गई थी 1911 में हो गई थी। आईसीआर की स्थापना 1929 में हुई थी। और Tata institute of fundamental science बहुत आसान है, है ना, कब है 1945, जब डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा जो भारत में परमाणु विज्ञान के जनक हैं, न्यूक्लियर जो है टेक्नोलॉजी के जो फादर हैं, उनकी मदद से और सर दोराबजी टाटा, टाटा ग्रुप के जो हैं, आ, जो है बहुत बड़े उनका योगदान के कारण, है ना, आप देखते हैं टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च की स्थापना हुई थी 1945 में। सर दोराबजी टाटा इनमें फाइनेंस किए थे, मदद किए थे, ठीक है। टाटा ग्रुप का बहुत बड़ा योगदान है भारत के विकास में, नो डाउट, ठीक है। यहाँ पे बात ध्यान रखिएगा। तो ये आपका होता है ओवरऑल, इसकी स्थापना यहाँ पे देख रहे हैं हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, ठीक। ये बात क्लियर हो गया आप सभी को। तो चलिए अब हम देखते हैं आज के स्लाइड, सबसे लास्ट स्लाइड को, जिसमें कि मैं कुछ ट्रिक्स बताऊंगा। ये ट्रिक्स होगा केमिस्ट्री पर आधारित। केमिस्ट्री बेस इस ट्रिक में, ट्रिक्स में हम देखेंगे सक्रियता श्रेणी को या एक्टिवेशन सीरीज को। तो ये सक्रियता श्रेणी क्या है आपको पहले यहाँ पे समझना होगा। तो सक्रियता श्रेणी या फिर कहा जाए इसे एक्टिवेशन सीरीज कहते हैं, एक्टिवेशन सीरीज कहते हैं। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में पूछा गया ना कि लोहे पर जंग लग जाती है, रस्टिंग ऑफ आयरन होता है, तो उस पर जिंक का लेपन क्यों करते हैं? तो जिंक का लेपन करने पर वो क्या होता है, वो उसे प्रोटेक्शन मिल जाती है, तो उसे हम गैल्वेनाइजेशन या यशद लेपन कहते हैं। तो यहाँ पे अगर इसका ट्रिक मैं आपको बताऊं तो पहले आप यहाँ पे समझिएगा, एक्टिवेशन सीरीज में तीन बातें होती हैं। सबसे जो होता है ऊपर में ये होता है हाईली रिएक्टिव, उच्च सक्रिय, अधिक सक्रिय होता है। दूसरा क्या है, मॉडरेट रिएक्टिव, और तीसरा होता है लीस्ट रिएक्टिव या कम सक्रिय। अत्यधिक सक्रिय, मध्यम सक्रिय और अत्यधिक कम सक्रिय, ठीक है, ये होता है। तो जब यहाँ पे इसको अगर नोट करना चाहें तो पहले मैं लिख देता हूँ, फिर निमोनिक्स आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे लिखा हूँ कुछ महत्वपूर्ण तत्वों के नाम। अगर इसे आपको याद करना है, आपको एग्जाम में पूछा जाता है ना, एग्जाम में क्या पूछा जाता है कि आप में इनमें से कौन पहले रिएक्शन करेगा। यहाँ पे वो गैल्वेनाइजेशन वाली बात देखिए, आयरन के ऊपर जंग लगता है तो जंग लगता है तो हम क्या करते हैं, जिंक की परत चढ़ा देते हैं, क्योंकि जिंक जो है आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो आयरन को रिएक्शन करने नहीं देता, खुद ही रिएक्शन कर लेता है। तो मैं क्या कहूँगा, इसे इस प्रकार कहूँगा कि ऊपर वाला हाईली रिएक्टिव है, नीचे वाला लीस्ट रिएक्टिव है। सोडियम को मिट्टी के तेल में डुबो के रखा जाता है क्योंकि हाईली रिएक्टिव है। सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, तो पोटेशियम है। सबसे कम क्या है, यहाँ पे आप देख रहे हैं सिल्वर, लेकिन इसके नीचे और लिस्ट है, उस लिस्ट को मैं यहाँ पे साइड में लिख लेता हूँ, आप यही मानना, ठीक है, इसके नीचे ही लिख लेना, ये एग्जाम में काम आएगा आपको। ये आता है ए यू, उसके बाद आता है प्लेटिनम, ठीक है, ये <coughs> इसके नीचे वाला, ठीक है, आपके सिल्वर के नीचे वाला। तो सबसे लीस्ट रिएक्टिव क्या है, प्लेटिनम और गोल्ड वगैरह। इसी कारण ये प्योर फॉर्म में मिलते हैं और आप ज्वेलरी में उसे यूज़ करते हो। तो यहाँ पे क्या देखना है, इसका निमोनिक्स कैसे है, क न क, कनक की माँ, कनक की माँ मतलब एम जी और ए, तो क न क की कुछ नहीं है, तो कनक की माँ जो फेसबुक पर है क्यों है, ठीक है, कनक की माँ जो फेसबुक पर है क्यों है। फिर सिल्वर, सोना, चांदी, मतलब चांदी, सिल्वर और प्लेटिनम आप याद रख सकते हैं लास्ट में, क्योंकि वो प्योर फॉर्म में मिलता है। प्लेटिनम प्योर में मिलता है, सोना प्योर में मिलता है और सिल्वर प्योर मिलता है। तो आपको ये चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो याद रखिएगा। ट्रिक्स क्या मैंने बताया, कनक की माँ जो फेसबुक पर है क्यों है। यहाँ पे कनक मान लो काल्पनिक कैरेक्टर है, किसी का नाम है तो I am really sorry, बस केवल हम निमोनिक्स को याद रखने के लिए कर रहे हैं। तो जो हम जनरल क्या होती है, हमारी जो मम्मी या माता वगैरह होती हैं वो अब बहुत ओल्ड एज वाले होते हैं, तो वो उस ज़माने में ये फेसबुक वगैरह तो था नहीं, है ना, कुछ यूज़ करते होंगे अलग मैटर है, लेकिन हम यहाँ पे एकदम शॉक्ड होके आश्चर्य हुए कह रहे हैं कनक की माँ जो बहुत पुरानी है, मतलब ओल्ड एज वाली है, जो फेसबुक पर है क्यों है। आप एकदम मतलब शौक हो गए या आश्चर्य हो गए, कनक की माँ जो फेसबुक पर है क्यों है, तो क न क की माँ जो फेसबुक पर है क्यों है। ठीक है, ये बात आपको समझ में आई क्या? नहीं समझ आया तो एक बार दोबारा रिवाइज कर लीजिएगा। ये इस पर इतना अगर एक्टिवेशन सीरीज होगा तो आप कोई भी किताब में जो क्वेश्चंस मेटल से आए हुए हैं उसके पीछे का एमसीक्यू अगर सॉल्व करेंगे तो कम से कम कई टाइप के, करीब चार से पांच टाइप के क्वेश्चन इसमें सॉल्व हो जाते हैं। पहला क्वेश्चन कि कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, कौन लेस रिएक्टिव है, आज पूछा जाता है। तो चार जब ऑप्शन दिए होंगे तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। अगर ये सीरीज पता है तो आप भूलेंगे नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे बात समझेंगे, एल्यूमिनियम तक हाईली रिएक्टिव होता है, सबसे हाईली रिएक्टिव पोटेशियम, फिर सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम वगैरह, और सबसे कम रिएक्टिव यहाँ सोना, चांदी, ये प्लेटिनम वगैरह आते हैं। ठीक, और मॉडरेट रिएक्टिव में आपके एल्यूमिनियम वगैरह आ जाते हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, है ना। यहाँ पे देख रहे हैं एकमात्र ऐसा जो है हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन जो है उसे आवारा तत्व भी कहा जाता है। वो क्या है, पीरियोडिक टेबल के फर्स्ट ग्रुप में है, लेकिन वो उसका स्थान वहाँ पे हैलोजन वाले ग्रुप में भी है, उसके जैसा भी गुण दिखाता है, तो उधर भी कहा है इधर का भी, इसलिए उसे आवारा कहते हैं। ये बात समझ में आई आप लोगों को? ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए वीक में, अगले वीक में कुछ नए करंट अफेयर के साथ, और कुछ एमसीक्यू भी हम उसमें शामिल करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी शामिल करेंगे। आज हमने केवल मोटिवेशन और एक ट्रिक को शामिल किया है। Thank you so much, have a nice day.